Hello guys, welcome back to my channel. My name is Argha. तो आज हम जिस वीडियो पे रिएक्ट करेंगे वह world affairs से Jaishankar's hard reply to the UK over BBC tax issue. ये साले बीबीसी प्रोपेगेंडा। मैं अभी सुबह के पाँच फोर्टी सिक्स मतलब फाइव फोर्टी सिक्स हो रहा है, मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मतलब सुबह है अभी, इवनिंग नहीं है, ये फाइव फोर्टी सिक्स सुबह के है, अर्ली मॉर्निंग मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो एनीवेज, तो अगर आप लोगों को मन हो तो subscribe कर देना भाई, छोटा सा चैनल है, subscribe कर दो तो हम भी ग्रो करें। Let's see.
Hello and I welcome you all to world affairs. मैं हूं प्रशांत धवन। नाउ हाल ही में यूके के जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं ये भारत में आए। यहाँ पे आप देख पाओगे फोटो जेम्स क्लेवरली की। ये भारत में इसलिए आए हैं क्योंकि जी ट्वेंटी समिट में जो विदेश मंत्रियों की मीटिंग बहुत ही जल्द होगी उसका ग्राउंड वर्क तैयार करना था। तो इन्होंने यहाँ पर आकर बहुत से टॉपिक्स डिस्कस किए, ट्रेड, एनवायरनमेंट, क्लाइमेट चेंज वगैरह, मगर एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट में ना भारत और यूके के बहुत ही अलग व्यूज थे। वो टॉपिक था बीबीसी की टैक्स इन्वेस्टिगेशन।
अगर किसी को पता है तो प्लीज कमेंट में लिख देना कि you-, India UK जो एफटीए साइन होने वाला था उसका क्या मतलब कि प्रोग्रेस हुआ है कि वही स्टे हो गया। प्लीज कमेंट में लिख देना अगर किसी को पता है तो। अगर कोई फॉलो कर रहा है geo politics और डिटेल में पता है तो प्लीज कमेंट में लिख देना।
इन्होंने कहा कि देखिए बीबीसी को प्रॉब्लम आ रही है आज के समय, जो टैक्स का सर्वे हुआ है हाल ही में वो देखकर हम चिंतित हैं। भारत के विदेश मंत्री ने क्लियरली एक जवाब दे दिया कि देखिए आपको हमारा लॉ तो फॉलो करना पड़ेगा, आप हमारे देश में ऑपरेट करोगे तो प्रॉपरली टैक्स आपको भरना पड़ेगा और अगर आप टैक्स नहीं भरते तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं इन्वेस्टिगेशन होगी, तो आपको भारत के जो लॉज हैं इन्हें फॉलो करना होगा।
हम्म,
मैं सोच रहा था India और यूके दोनों देश पिछले कुछ दशकों में कहाँ आ गए हैं। आज से तीन दशक पहले ना ये लैंग्वेज यूके की हुआ करती थी India को, मगर आज के समय आप देख लो एक तरफ India है जो दुनिया में कई देशों की हेल्प कर रहा है, चाहे टर्की हो चाहे कोई और देश हो, वहां पर एड भेजकर। दूसरी तरफ यूके है जहां पर फूड शॉर्टेज की प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई है।
That's why we respect karma, karma hits hard, बहुत ज्यादा।
इन्फ्लेशन यूके में इतनी बढ़ चुकी है कि कई यहाँ पर जो सुपरमार्केट्स हैं, जो फूड के स्टोर्स हैं, वहाँ पर स्टॉक कम है और लोगों को डर लग रहा है कि आने वाले समय में यूके में फूड शॉर्टेज की प्रॉब्लम भी ना हो जाए। ऑलरेडी मैं आपको बता दूं कि जो नंबर है यूके में बच्चों का जो फूड पॉवर्टी से जूझ रहे हैं,
अगर तुम्हें पता है कि नहीं पता है स्टोरी मालूम नहीं, लेकिन मैं बता देता हूँ थोड़ा सा। विंस्टन चर्चिल के बारे में अगर पता होगा तो आप लोगों को शायद पता भी हो। बंगाल फेमिन बंगाल फेमिन जो हो, हुआ था, जो बंगाल में जो फ़ूड क्राइसिस हुआ था उस टाइम पे विंस्टन चर्चिल ने किया था। मैं जब भी ये सब देखता हूँ ना, मुझे वो सब याद आता है, पास्ट याद आता है। जब मुझे थोड़ा बहुत पता है तो मुझे वो सब याद आता है कि विंस्टन चर्चिल ने जो भी बोला था, मैं भी नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन विंस्टन चर्चिल ने जो भी बोला था, जो भी किया था, बंगाल फेमिन हुआ था, फिर जो स्टोरी लिखा गया था, और मैं बंगाल से हूँ तो मुझे पता है कि क्या क्या स्टोरी आया है बंगाल से, कि एक पोएम, सब कुछ बहुत सारे जो राइटर्स है वो सब लिखा है उस बारे में, तो मुझे पता है। तो यही है, मतलब जब मैं ये सुनता हूँ तो मुझे वो याद आता है, क्योंकि मैं कर्मा को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देता हूँ।
ये डबल हो चुका है पिछले एक साल में। और अभी यूके में मीटिंग चल रही है सारे सुपरमार्केट के बॉसेस की कि देखिए इंश्योर करो कि सब्जी और फलों की जो शॉर्टेज है ये पूरे यूके में ना फैल जाए। और ट्रैजेक्टरी देखिए ये है यूके की। India को बताया जा रहा है कि जी 2030 के आसपास India दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगी। ये बात वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ वगैरह सब मानते हैं।
सब लोग ने बोल दिया हाँ।
दूसरी तरफ देखिए यूके में ही सर्वे होते हैं और अब ये लोग यहाँ पर खुद ही प्रेडिक्शन कर रहे हैं कि 2030 तक ना यूके पोलैंड देश से भी गरीब बन जाएगा। एक बार के लिए मैं आपको जरा दिखाता हूँ वर्ल्ड मैप पे, ये आपको दिख रहा होगा जी ये पोलैंड देश है, कैपिटल है इसकी वॉर्सो, ये है यूके।
पोलैंड कितना करेगा वो सब वॉर्सो,
अब यूरोप में ना हर देश की स्पेशलिटी होती है। जर्मनी की इंजीनियरिंग, फ्रांस का आर्किटेक्चर, पोलैंड से पता क्या फेमस था?
हाँ सबने मिल के बना हुआ है यूरोपियन यूनियन।
वर्कफोर्स। पोलैंड से लेबर निकलती थी, पोलैंड की लेबर जी काम करती थी जर्मनी में, यूके में और जगह। अब यूके की हालत ब्रेग्जिट के बाद धीरे धीरे इतनी कमजोर हो गई है कि प्रेडिक्शन ये है कि 2030 तक ना
हाँ उन्होंने ब्रेग्जिट भी किया था ना, वो शायद ट्रेवर नोआ या फिर कौन था जिसने बोला था ब्रेग्जिट किया था तो कीप यूके वाइट, और फिर उसका घूम के आ गया ऋषि सुनक पीएम बन के, भाई साहब।
पोलैंड देश जिसके लोग एक बार को यूके में आकर काम करते थे, इस कंट्री के living standards, overall economic prosperity, purchasing power parity ये यूके को भी बीट कर देगी। अब ये सब यूके के साथ हो रहा है और साथ ही साथ यूके की जो सॉफ्ट पावर है जो बीबीसी से आती है ये भी दुनिया में धीरे धीरे कम हो रही है। याद रखिएगा बीबीसी ऑलरेडी रशिया ने बैन कर दिया है, चाइना ने बैन कर दिया है और अब यूके को डर ये है कि सेम हाल बीबीसी का India में ना हो जाए, क्योंकि अगर ये पूरा रीजन बीबीसी की रीच से चला गया तो ये एक मैसिव लॉस होगा यूके की सॉफ्ट पावर का। और इसलिए आपने देखा होगा चाहे रशिया और चाइनीज बैन को लेकर यूके का पार्लियामेंट चुप रहा, जैसे ही India में आवाज भी आनी स्टार्ट हो गई कि हो सकता है कि India में बीबीसी को प्रॉब्लम आए, हालाँकि अभी तक बीबीसी को बैन करने की कोई बात भी नहीं कर रहा, सुप्रीम कोर्ट ने भी जो आइडिया है ये रिजेक्ट कर दिया है, मगर यूके में ना बीबीसी को लेकर ऐसा सपोर्ट है, ये लोग इमोशनल हो चुके हैं कि हाल ही में यूके के पार्लियामेंट में इनके मिनिस्टर ने ये कहा बीबीसी के बारे में कि जी बीबीसी को हम फंड करते हैं, बीबीसी हमारा है और बीबीसी के लिए हम खड़े होंगे भारत में।
Minister.
We stand up for the BBC, we fund the BBC, we think the BBC World
We don't care, we don't fucking care. You can stand up wherever you want, you can stand up whatever you want for anything. We don't fucking care, that's it. अगर हमें बीबीसी को बैन करना है तो कर दो, बाहर में जाओ।
Service is vitally important. Uh, we want the BBC to have that editorial freedom. It, it criticises us, it criticises the Labour Party, it has that freedom which
No, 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 no. Don't say those fucking thing. Criticizes us.
we
Bullshit. That's a propaganda tool.
believe is vitally important. And that freedom is key. We want to be able to, uh, communicate the importance of that with our, colleague, our, our, our friends across the world, including the government in India.
Freedom. Freedom.
Uh, I thank the Minister for answering the urgent.
अब ये कॉन्सेप्ट बहुत ही अजीब है, देखिए कि बीबीसी को हम फंड करते हैं, बीबीसी को पैसा देते हैं, बीबीसी हमारा है, और हम भी ये भी मानते हैं कि बीबीसी हमारे यहाँ जो पॉलिटिकल पार्टी है उनकी भी आलोचना करता है,
कभी-कभी ना मैं चाइना का भी थिंकिंग समझ पाता हूँ कि चाइना क्यों इतना हार्डकोर ऑटोक्रेसी बन गया।
और भारत में भी जो बीबीसी को करना होगा बीबीसी करेगा। अब देखो ये यूके का पर्सपेक्टिव है, मैं यहाँ पर ये नहीं कह रहा कौन सही है कौन गलत है, मैं बस आपको उनका पर्सपेक्टिव बता रहा हूँ, ये उनकी विचारधारा है।
नहीं करेगा। हाँ, हम्म।
अब इसमें ऑब्वियसली क्वेश्चन तो उठेंगे कि जब आप
दैट्स नेचुरल क्योंकि we all live in our own fantasies. It's natural.
एक सरकारी चैनल को फंड कर रहे हो, उस चैनल का, उस नेटवर्क का चीफ कौन होगा वो भी यूके की सरकार तय करती है, तो हम ये कैसे कह सकते हैं कि बीबीसी बिल्कुल ही न्यूट्रल रहने वाला है। अब फॉर एग्जांपल भारत में ना India के जो वाइस प्रेसिडेंट है इन्होंने बीबीसी का नाम लिए एक क्वेश्चन रेस किया कि जो डॉक्यूमेंट्री है, अगेन हाल ही में जो डॉक्यूमेंट्री, अ, न्यूज़ में थी वो पीएम मोदी पर बीबीसी की बनाई गई डॉक्यूमेंट्री थी, जहां पर बीबीसी ने ये क्वेश्चन रेस कर दिया कि जी क्या पीएम मोदी गिल्टी थे, क्या पीएम मोदी इनोसेंट थे।
हम्म। हम्म।
और उस डॉक्यूमेंट्री को लेकर देखिए भारत में कई लोग गुस्सा है, इसलिए नहीं क्योंकि वो क्वेश्चन कर रहे हैं, प्रॉब्लम देखो ये है कि बीबीसी जिसको फंड कर रही है यूके की सरकार, क्या वो न्यूज़ नेटवर्क India में जिस इशू पर सुप्रीम कोर्ट वर्डिक्ट दे चुका है क्या उसको भी क्वेश्चन करेगा?
हम्म।
मैं चाहता हूँ ये जो छोटी सी क्लिप है भारत के वाइस प्रेसिडेंट की, ये आप सुने।
For two decades, the issue was deliberated in judicial quarters. It was thoroughly investigated at all levels. The highest court of the land, the highest court of the largest democracy, pronounced on all fronts in 2022. Finally. And We have a narrative being set up, set afloat by a documentary. And see, some people say, this is expression. Sir, in the name of expression, can you run down my Supreme Court?
ये जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का जो हवा बना के रखा है लोग, या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, तो मैं भी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पे दुनिया में जिसको मतलब रास्ते पे निकलूं और जो मुझे पसंद नहीं आया मैं उसको बोल दूं तू बहन चोद है, तू बहन का लौड़ा है, तू रंडी का बच्चा है, मैं बोल दूं, कैसा लगेगा? मतलब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, बहन का लौड़ा है बहन चोद।
Can you run down 2 decades of thorough investigation? This is playing politics the other way round.
हम्म, ये इंफॉर्मेशन वॉरफेयर है।
अब ये तो हमारे वाइस प्रेसिडेंट ने बहुत ही
देखो सिंपल सा बात है, India का पीएम कोई भी हो, कोई भी हो, आज मो-, आज मोदी जी है, कल कोई और आएगा, लेकिन, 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 लेकिन वेस्ट का किसी भी तरह का प्रोपागेंडा हमारे पीएम के ऊपर आँच ना आने पर, ये कोई भी पीएम हो वो हम लोग संभाल लेंगे, कोई भी पीएम हो, राहुल गांधी हो या फिर केजरीवाल हो, कोई भी पीएम हो, वो हम लोग संभालेंगे, हमारा देश का मैटर है, हम संभाल लेंगे। लेकिन बाहर वाले क्यों पोक करते हैं?
दबे शब्दों में कहा, बीबीसी का नाम लिए। वैसे हमारा जो विदेश मंत्रालय है ये ओपनली कह चुका है कि बीबीसी की जो डॉक्यूमेंट्री है पीएम मोदी के ऊपर, ये प्रोपेगेंडा है और ये इनके कॉलोनियल माइंडसेट का हिस्सा है।
हम्म,
अब देखो यूके की सरकार में, यूके में चिंता इस बात को लेकर है कि जो 1970s में इंदिरा गांधी जी ने दो बार किया था बीबीसी को दो बार बैन करके, ये India फिर से ना कर दे। देखिए इंदिरा गांधी जी थी आयरन लेडी, निक्सन को बिल्कुल इन्होंने सिखा दिया था कि आप दुनिया को रूल नहीं करते, यूएसए के हिसाब से दुनिया नहीं चलेगी, वेस्टर्न पावर्स को डिफाई करके Pakistan के दो हिस्से कर दिए थे। तो इन्होंने बीबीसी की एक नहीं सुनी। अब क्या हुआ, जब इंदिरा गांधी जी पीएम बनी India की
रियली इंदिरा गांधी जी के लिए, अटल जी के लिए, इन लोगों के लिए मेरा दिल में एक अलग ही रिस्पेक्ट है, ये अलग ही लेवल के थे।
पहले पहले उसके कुछ साल बाद ना बीबीसी ने कुछ डॉक्यूमेंट्रीज रिलीज करी भारत के ऊपर। जी हाँ, तब भी पहले पहले उसके कुछ साल बाद ना बीबीसी ने कुछ डॉक्यूमेंट्रीज रिलीज करी भारत के ऊपर।
वेट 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 वेट, हाँ, हाँ।
जी हाँ, तब भी इशू डॉक्यूमेंट्रीज का था। उनमें से एक डॉक्यूमेंट्री थी कैलकटा। कैलकटा डॉक्यूमेंट्री में देखिए भारत को ना ऐसे दिखाया कि जैसे भारत से बर्बाद कोई देश नहीं है, जैसी यहाँ पे गरीबी है वैसी कोई गरीबी नहीं है, बिल्कुल खराब आप कह सकती है ना पिक्चर प्रेजेंट करी India की। और कई इंडियन जो यूके में रहते थे वो भी सर खुजा रहे थे उस वक्त कि ये डॉक्यूमेंट्री बनाई क्यों है, I mean इसका पॉइंट आप करना क्या चाहते हो।
आपको मतलब क्या India पसंद नहीं है या मतलब India में देखिए कई लोग उस वक्त इतना ज़रा गुस्सा हो गए थे कि पहले सरकार ने बीबीसी पर बैन लगाया, फिर बाद में इंदिरा गांधी जी ने कुछ समय के बाद बीबीसी पर फिर से बैन लगाया, ये कहकर कि ये बाहर का नैरेटिव India में ला रहे हैं। तो अभी के लिए तो कुछ ऐसा हो नहीं रहा, बट UK की सरकार को, इनके पार्लियामेंट को, इनके मिनिस्टर को कहीं से ये फीलिंग आ रही है कि जो डॉक्यूमेंट्री है ना पीएम मोदी की और जो हाल ही में टैक्स का सर्वे हुआ है बीबीसी का, इसका कुछ कनेक्शन है। जबकि India ने बोल दिया, देखो जैसे आप खुल के कहते हो कि हम लोग बीबीसी को फंडिंग देते हैं, बीबीसी में कौन कहाँ बैठेगा, कौन बीबीसी चलाएगा, हम डिसाइड करते हैं, मगर बीबीसी फ्री है, आप उसकी चिंता मत करिए, बिलीव मी, ट्रस्ट मी। तो आप यहाँ पर यह बात क्यों नहीं एक्सेप्ट कर सकते कि भारत में आपको अगर ऑपरेट करना है तो India का लॉ तो फॉलो करना होगा। अब बीबीसी चाहे कल को कुछ भी बनाए, डॉक्यूमेंट्री किसी भी इशू पर बनाए, in the end they have to follow the law. तो India ने ये बात क्लियर कर दी है यहाँ पर, बट ये इशू देखिए थमने वाला नहीं है और इससे कहीं ना कहीं India और UK के रिलेशंस पर भी थोड़ा बहुत इंपैक्ट आ सकता है भविष्य में। बट अभी देखना ये होगा कि इनकम टैक्स की जो फाइंडिंग है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की जो भी सर्वे हुआ है, उसके बाद क्या फाइंडिंग्स में जेन्युइनली पता लगता है कि बीबीसी ने बहुत जगह टैक्स पे नहीं किया जो इनको पे करना चाहिए था, और उसके बाद Indian गवर्नमेंट का निर्णय क्या होगा बीबीसी को लेकर।
मैं तो कहता हूँ एक फॉल्स फ्लैग एलिगेशन लगाओ और भगाओ बहन, बैन लगाओ,
ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा देखना। और कल को अगर मान लीजिए बीबीसी पे कुछ एक्शन होता है तो डेफिनेटली UK का पार्लियामेंट रेस करेगा कि India में जो संविधान का आर्टिकल है, आर्टिकल 19 1 सबसेक्शन ए, जिसमें मीडिया को फ्रीडम दी जाती है, क्या वो फ्रीडम आज भी एग्जिस्ट करती है, क्या वो फ्रीडम आज भी उतनी पावरफुल है या नहीं।
बाहर में जाए फ्रीडम ऑफ प्रेस।
तो this issue will remain in the news for a very long time to come, और इस पर जो भी अपडेट्स होंगी उस पर मैं in the future updated videos लाता रहूंगा। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार प्रॉपरली एक एग्जामिनेशन।
देखो मैं सीरियसली यही कहूँगा कि अगर इस टाइप का प्रॉब्लम आपको सॉल्व करना है ना तो इसको बैन करो, क्योंकि ये थमने वाला नहीं है। ये आया है, फिर वो सोरोस आया है, फिर हिंडनबर्ग उठाए, वेस्ट का चलता रहेगा, वेस्ट का ये सिलसिला चलता रहेगा, कोई इधर से पोक करेगा, कोई उधर से पोक करेगा, करता रहेगा। और India में कुछ है जो जर्मन शेपर्ड है और फिर कुछ चाटने वाले हैं जिसको वाइट शूज के ऊपर ब्लैक बूट्स चाटने का बहुत शौक है, तो वो लोग चाटता रहेगा। ये तो नेचुरल बात है, हम लोग जानते हैं कौन कौन जर्मन शेपर्ड्स है, कौन कौन और और है, जिनको लगता है कि मार्क्स बहुत अच्छे थे लेकिन शी जिनपिंग भी कम्युनिस्ट है, ये बात नहीं कहेंगे, ठीक है, किम जोंग उन भी है, नहीं कहेंगे, है। एनीवेज मैं ये बता दूं आप लोगों को कि मैं Pakistani nahi hu, लेकिन हाँ मैं आपका attention गेन करने के लिए लिखा था कि Pakistani reaction. अब कौन कौन यहाँ पे बस ये पढ़ के आया है कि Pakistani reaction, मैं ये जानना चाहूँगा। अरे सॉरी, मैं ये ज़रूर जानना चाहूँगा आप लोगों से कि कौन कौन बस ये पढ़ के आया है कि Pakistani reaction. उसके ऊपर मैं एक और टॉपिक के ऊपर थोड़ा सा बात कर लेता हूँ, अगर तुम चाहो तो देख लो, मैं यही बोलूँगा कि थोड़ा सा देख लो। यहाँ पे जो है ना India lost billions to South Korea, इस वीडियो के ऊपर मैंने ये वीडियो देख चुका हूँ, तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा बात कर लेता हूँ। इसके ऊपर जो पीयूष गोयल साहब ने बोला है कि पेट्रियोटिज्म के लिए जो बोला है कि India में लोग कुछ टेन सेंट का भी प्रॉफिट देखते हुए खरीदते तो इसके साथ साथ देखो तुम India की चीज़ तो खरीदो, लेकिन इसके साथ मैं तुमको एक चीज़ और बताता हूँ, जो तुम Indian creators के जब वीडियो टैप करोगे ऐड आएगा, तो उस ऐड को अगर एक मिनट के ऊपर या फिर 45 सेकंड कुछ ज़्यादा बड़ा हो जाए तो उस ऐड को आप स्किप कर दो, लेकिन अगर उतना बड़ा नहीं है तो आप उस ऐड को पूरा देखो। देखो आपको लगेगा कि हम एक आदमी है देखेंगे तो क्या हो जाएगा, कुछ बड़ा थोड़ी होगा, लेकिन आप ये सोचो जो आप एक देख रहे हो तो आपका एक के साथ और भी तो सारे देख रहे हैं, हजार, दो हजार, पांच हजार, तो इससे भी हम इनकम बढ़ा रहे हैं। आप ये मत सोचो कि मेरा इनकम कहाँ पे है, आपका इनकम आप अपने तरीके से लोगे, लेकिन आप दूसरों का भी सोचो। हम एक दूसरे का सोच के ही आगे जाएंगे। जैसे जापान, जापान कैसे आगे गया? जापान ऐसा नहीं गया कि मेरा क्या होगा, मैं क्या लूंगा, मेरा कैसे होगा, सिंपल नहीं। वो लोग अपना अपना देखते हैं, एक दूसरे के बारे में सोचते हैं। हमें भी वही करना है, एक दूसरे के बारे में सोचना है। आप, मैं ज्यादा नहीं कहूंगा, मुझे पता है बहुत सारे लोग इग्नोर कर देंगे, बहुत सारे, लेकिन फिर भी अगर आप कोशिश तो करो एटलीस्ट। आप एक बार चैनल मतलब यूट्यूब खोलो, सर्च करो कुछ भी, मतलब स्क्रॉल करो, कोई भी ऐसा चैनल मिले जो थोड़ा सा ग्रो हुआ है, लेकिन जैसे होता है ना जो व्लॉगिंग चैनल होता है, विलेज व्लॉगिंग, या फिर जो होता है कि आज मैंने अपने पत्नी के साथ केकड़ा कुक किया, जो होता है छोटा छोटा सा व्लॉगिंग चैनल, जो छोटा छोटा क्रिएटर होते हैं, उनका subscribe Karo. उनका देखो अगर 240p पे एक वीडियो देख लो कितना नेट जाएगा, 240p पे एक वीडियो देखो, थोड़ा सा पुश दो अपने तरीके से, जितना हो सके पुश दो, तो उनके पॉकेट में भी पैसा जाएगा। जितना हो सके हम अपने तरीके से कैसे मदद कर सकते हैं अपने देश की, ये देखते हैं। हम सिर्फ ये नहीं सोच सकते कि गवर्नमेंट है गवर्नमेंट करेगा, ठीक है गवर्नमेंट है गवर्नमेंट करेगा, गवर्नमेंट कोई भी हो मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि हम अपने तरफ से India के लिए क्या कर सकते हैं, हम अपने तरफ से अपने देश के लिए क्या कर सकते हैं। That's the most important thing, हमको ये समझना पड़ेगा। देखो गवर्नमेंट के ऊपर अगर सब कुछ दे के, मतलब पूरा वेट गवर्नमेंट के ऊपर दे के बैठ गए ना, तो बैठ ही गए, कुछ होने वाला नहीं है। हमें ये देखना पड़ेगा कि हम अपने तरीके से क्या कर सकते हैं। देखो मैं जैसे करता हूँ, मैं हर दिन मेरा दो तीन जीमेल आईडी है, मैं उससे हाँ, सब्सक्राइब कर लेता हूँ पाँच या फिर कभी दस छः दस ऐसे करके जो छोटा छोटा चैनल है उनको सब्सक्राइब कर देता हूँ। और मेरे पास वाईफाई है तो मैं व्यूज़ भी दे देता हूँ। हाँ ये भी देख लेना चैनल में कि वो चैनल कैसा वीडियो बनाता है, वो चैनल एंटी India बनाता है कि India के पर्सपेक्टिव मतलब India के साथ चलता है, ये भी देख लेना कि प्रोपागेंडा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर हो रहा है तो मत देखो, प्रोपागेंडा हो रहा है तो मत देखो। India को जिससे बेनिफिट होगा, क्रिएटर्स को जिससे बेनिफिट होगा, आप उस उसको देखो। सिंपल सा बात है, यही है। मैंने Pakistani reaction इसीलिए लिखा था ताकि आपका थोड़ा attention मिल जाए, क्योंकि मुझे पता है बहुत लोग हो है जो मतलब मैं देख चुका हूँ, मैं रिसर्च भी कर चुका हूँ बहुत सारे जगह पे, Pakistani reaction, Indian reactions, ratio फेशियो, ये सब रिसर्च कर चुका हूँ। तो मैं मुझे पता है बीस बीस वीडियोस पे पाँच छः हज़ार सब्सक्राइबर हो जाते हैं, फिर ग्रो हो जाते हैं, अलग बात है। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि तुम Pakistani reaction नहीं नहीं देखो, क्योंकि देखो तुम भी आफ्टर ऑल एंटरटेनमेंट के पास आते हो क्योंकि तुम्हें भी थोड़ा सा एंटरटेनमेंट चाहिए। तुम यूट्यूब खोलते हो इसके लिए नहीं कि तुम्हें कुछ इंपॉर्टेंट सा काम करना है, बहुत बड़ा कुछ आ, मतलब जिम्मेदारी है, ऐसा नहीं है। तुम भी आते हो थोड़ा सा फन, थोड़ा सा एंटरटेनमेंट, तो आप देखते हो, कमेंट करते हो, मजा लेते हो। अब Pakistan का हालत खराब है तो सेटिस्फाई, उन्हें भी पैसा मिल रहा है तो अपना सब कुछ बेच रहा है। मैं ये नहीं कर पाऊंगा, <laughs> नहीं तो मैं भी स्टार्ट कर देता ना Pakistani reaction पे वीडियो। मैं ये अपना जो ईमान है, जो अपना दिल है, जो अपना देश के लिए है, ये मैं नहीं बेच सकता, तो मैंने अपने देश के ऊपर ही वीडियोस बनाता हूँ। ठीक है, अगर आपको लगे कि आप subscribe करना चाहो तो आप कर सकते हो, लेकिन हाँ ये दिमाग में डाल लो कि हमें अपने तरफ से अपने देश के लिए हम क्या कर सकते हैं। छोटा छोटा स्टेप लो, आप एक छोटा स्टेप लो, बहुत बड़ा हो जाएगा। हमारे देश के पास, ये सोचो ना, हमारे देश के पास इतना सारा नेट यूजर है जितना अमेरिका का पॉपुलेशन नहीं है। 400 मिलियन के ऊपर है शायद, 40 करोड़ के ऊपर हम नेट यूजर्स है, लेकिन हम उसका यूटिलाइज नहीं करते हैं, हम उसका यूज ही नहीं करते प्रॉपर। हमको ये देखो ना, आप ये सोचो, आपको subscribe करने के पैसे लग रहे हैं? नहीं लग रहे, तब क्यों नहीं करोगे? सिंपल सा बात है ना। आप अगर 100, 200, 1000 कर लो subscribe, क्या आ जाता है, कर दो। आपको पैसे थोड़ी लग रहा है subscribe करने के लिए, नहीं लग रहा है। हाँ, अगर पैसे लग रहे हैं तो अलग बात हो जाता है, आपको पैसे नहीं लग रहे तो आप subscribe कर दो। अगर किसी चैनल को स्क्रॉल करो, उसको लग रहा है एक छोटा सा वीडियो है तीन मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट का, चला दो टू फोर्टी पी पे, देख लेगा। उस उस टाइम पे आप थोड़ा ये कर लो, थोड़ा वॉक कर लो, या फिर कुछ भी कर लो। मैं ऐसे ही करता हूँ, मेरे पास वाईफाई है तो मैं फुल देख के थोड़ा थोड़ा करके देख लेता हूँ, मतलब फुल, मतलब एक चैनल के ऊपर दो तीन वीडियो में देख देख लेता हूँ। तो इससे क्या होता है, मतलब उसको भी थोड़ा सा शायद मोटिवेट मिल। मैं अपने तरीके से कोशिश कर लेता हूँ, हमेशा करता भी हूँ। तो चलो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड गुड बाय। और मेरे पास यही एक चीज़ है बोलने के लिए कि सोचना है तो अपने दिमाग से अपने देश के लिए सोचो, जर्मन शेपर्ड मत बनो, बनना है तो मुंह खुला हुआ लायन बनो, जैसे हमारे देश के सिंबल है ना ऊपर मुंह खुला हुआ लायन, वैसे बनो, जर्मन शेपर्ड मत बनो। एनीवेज, जय हिंद एंड गुड बाय।